नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ANUP और आप देख रहे हैं ANUP MULTIPURPOSE ENGLISH CLASSES। आज मैं आपको इस वीडियो में pronoun का पार्ट टू पढ़ाऊंगा। ठीक है, जिन लोगों ने हमारा पार्ट वन पहले नहीं देखा है उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि वो जाकर हमारे चैनल पर पार्ट वन का वीडियो देख ले pronoun का। ठीक है, ताकि ये जो पार्ट टू है आपको समझने में किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम ना हो। ठीक है, तो आइए जानते हैं पार्ट टू। पार्ट टू में हम लोग आज पढ़ेंगे VVI notes on personal pronoun. VVI notes on personal pronoun. Personal pronoun का मतलब क्या होता है? निजवाचक सर्वनाम। पर्सनल pronoun का मतलब क्या होता है? निजवाचक सर्वनाम। ठीक है, और पर्सनल pronoun का लिस्ट हमने पार्ट वन में बता दिया है। आइए जानते हैं कि एग्जामिनेशंस में अब इससे किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। जी हाँ, मैंने जैसा कि नोट्स ही दे रखा है, ये वीवीआई नोट्स है और ये किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस के लिए मोस्ट यूजफुल है। आप चाहे किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस की तैयारी क्यों ना कर रहे हो, चाहे आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो, बैंक के लिए कर रहे हो, डिफेंस के लिए कर रहे हो, ओवरऑल ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस में क्वेश्चंस pronoun से पूछे ही जाते हैं। ठीक है, तो आपको ये नहीं कि पूरा किताब पढ़ना है, हम लोग को केवल उतना ही पढ़ना है जितना कि हम लोग को क्या ज़रूरत है। ठीक है, तो आइए जानते हैं आज इसमें रूल नंबर वन को। ठीक है, रूल नंबर वन क्या कहता है? लेट, जीरंड तथा प्रीपोजिशन के बाद हमेशा ऑब्जेक्ट pronoun का यूज होता है। लेट, जीरंड तथा प्रीपोजिशन के बाद हमेशा ऑब्जेक्ट pronoun का यूज होता है। अब यहाँ देखिए ट्रिक से आप इसको कैसे याद रख सकते हैं। एलपीजी, एलपीजी के बाद हमेशा क्या यूज करना है आपको? ऑब्जेक्ट pronoun यूज करना है। अब आपके सब मन में सवाल उठा कि ये एलपीजी क्या है, तो L for let, P for preposition, P for preposition तथा जी फॉर जिरंड होता है। ठीक है, ये लिक्विड पेट्रोलियम गैस वाला नहीं है। ये pronoun में ट्रिक आपको क्या याद रखना है? लेट, प्रीपोजिशन तथा जिरंड के बाद कैसा pronoun, तो ऑब्जेक्ट pronoun यूज किया जाता है। यदि आप सब्जेक्ट pronoun यूज कर देते हैं तो हंड्रेड परसेंट क्या होगा, वो इनकरेक्ट हो जाएगा। एक बार फिर से सुने, एलपीजी के बाद हमेशा ऑब्जेक्ट pronoun का यूज किया जाता है। L for let, P for preposition and G for gerund. ये हमेशा याद हो गया और हमेशा याद रहेगा। ठीक है, आइए देखते हैं इसको एग्जाम्पल के थ्रू। ठीक है, आइए देखिए ये, ये क्या कह रहा है। जो देखिए, सबसे पहले आप हम्म, अब समझ लीजिए कि ये ऑब्जेक्ट pronoun क्या है और सब्जेक्ट pronoun क्या है। तो हमने काइंड्स ऑफ pronoun में ऑब्जेक्ट pronoun और सब्जेक्ट pronoun दोनों के बारे में जिक्र किया है। फिर भी मैं यहाँ आपको ऑब्जेक्ट pronoun बता दूं कि ऑब्जेक्ट pronoun के लिस्ट कौन-कौन से हैं। तो ऑब्जेक्ट pronoun के लिस्ट हमारे क्या हैं? Him, her, it, me, you, us, them. ये क्या है? ऑब्जेक्ट pronoun है। और लेट प्रीपोजिशन तथा जिरंड के बाद हमेशा ऑब्जेक्ट pronoun का ही यूज किया जाता है। ठीक है, अब जानिए सब्जेक्ट pronoun, मतलब कि यदि लेट प्रीपोजिशन तथा जिरंड के बाद यदि आपको सब्जेक्ट pronoun मिलेगा तो वो क्या होगा? इनकरेक्ट हो जाएगा। आइए जानते हैं सब्जेक्ट pronoun के लिस्ट कौन है। He, she, I, we, they, ये हमारे क्या है? सब्जेक्ट pronoun है। I hope कि ये कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा। आइए अब समझते हैं इसको एग्जाम्पल के थ्रू। ठीक है, एग्जाम्पल देखिए क्या है, लेट ब्लैंक कम। अब हमने कहा कि जैसे ही आपको लेट दिखेगा तो उसके बाद pronoun कैसा होना चाहिए? जी हाँ, बिल्कुल सही कहा आपने, ऑब्जेक्ट pronoun का यूज किया जाता है। और ऑब्जेक्ट pronoun इन दो ऑप्शंस में कौन से हैं, ही या हिम? जी हाँ, बिल्कुल सही कहा आपने, ऑब्जेक्ट pronoun हमारा हिम है, ही एक सब्जेक्ट pronoun है, इसलिए ये क्या है, इनकरेक्ट हो जाएगा। ठीक है, एग्जाम्पल नंबर टू देखिए, प्लीज लिसन टू ब्लैंक। अब यहाँ देखिए कि इस ब्लैंक स्पेस में क्या आएगा, सब्जेक्ट pronoun आएगा या ऑब्जेक्ट pronoun आएगा। तो सबसे पहले तो आप देखिए ब्लैंक स्पेस के पहले दे रखा है टू, और टू क्या है, एक प्रीपोजिशन है, और प्रीपोजिशन के बाद आपको कैसा pronoun यूज करना है, ऑब्जेक्ट pronoun. ठीक है, और ऑब्जेक्ट pronoun हमारा इन दोनों ऑप्शंस में कौन सा है? जी बिल्कुल सही कहा आपने, अस है। तो अस ये ऑब्जेक्ट pronoun है और बी एक सब्जेक्ट pronoun है। तो किसी भी प्रीपोजिशंस के बाद आपको हमेशा ऑब्जेक्ट pronoun का यूज करना है। ठीक है, चाहे वो कॉमन एरर का क्वेश्चन हो, सेंटेंस इंप्रूवमेंट का हो, फिल इन द ब्लैंक्स का हो, क्लोज टेस्ट का हो। ठीक है, प्रीपोजिशंस के बाद हमेशा ऑब्जेक्ट pronoun का यूज किया जाता है। एग्जाम्पल नंबर थर्ड देखिए, एग्जाम्पल नंबर थर्ड कह रहा है beating blank at he This age does not behove you. अब यहाँ देखिए ब्लैंक स्पेस के पहले क्या है, ये भी फोर है और भी फोर को हम लोग क्या कहते हैं, जीरंड कहते हैं, ठीक है। और किसी भी जीरंड के बाद कैसा pronoun यूज किया जाता है? जी बिल्कुल सही कहा, ऑब्जेक्ट pronoun का यूज किया जाता है। यदि आप सब्जेक्ट pronoun यूज करते हैं तो ये क्या होता है, गलत होता है। अब बताइए एग्जाम्पल नंबर थ्री में कौन सा ऑप्शन हमारा ऑब्जेक्ट pronoun है? और बिल्कुल सही, हर एक ऑब्जेक्ट pronoun है और सी एक सब्जेक्ट pronoun है, तो इसलिए ये गलत हो जाएगा। तो I hope कि रूल नंबर याद आपके माइंड में घुस गया होगा। रूल नंबर वन क्या है पर्सनल pronoun का? एलपीजी के बाद हमेशा ऑब्जेक्ट pronoun का यूज किया जाता है। जी हाँ, एलपीजी के बाद हमेशा ऑब्जेक्ट pronoun का यूज किया जाता है। ये रूल भूलना नहीं है आप लोगों को, ठीक है। अब आइए rule number two. Rule number two क्या है? रूल नंबर टू कहता है एज तथा then के बाद सब्जेक्ट pronoun का यूज किया जाता है। एज तथा then के बाद सब्जेक्ट pronoun का यूज किया जाता है। फिर से मैं बता दूं कि सब्जेक्ट pronoun कौन है और ऑब्जेक्ट pronoun कौन है। तो जी सब्जेक्ट pronoun हमारा क्या है? He, she, it, we, you, they, ये सब्जेक्ट pronoun है। और एज तथा then के बाद इसी सब्जेक्ट pronoun का यूज करना है आपको। यदि ऑब्जेक्ट pronoun यूज करते हैं तो वो इनकरेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। ऑब्जेक्ट pronoun हमारा कौन है? ऑब्जेक्ट pronoun है him, her, me, us, them, ये ऑब्जेक्ट pronoun है। यदि आप एज तथा then के बाद ऑब्जेक्ट pronoun को यूज करेंगे, चाहे वो कॉमन एरर के क्वेश्चंस हो, सेंटेंस इंप्रूवमेंट के हो, फिल इन द ब्लैंक्स के हो या एक्टिव से पैसिव के हो, ठीक है, आपको ये ध्यान रखना है कि एज तथा then के बाद सब्जेक्ट pronoun का यूज किया जाता है। एज तथा then के बाद कौन सा pronoun यूज किया जाता है? एज तथा then के बाद हमेशा सब्जेक्ट pronoun का यूज किया जाता है। मुझे आपको ये मालूम होना चाहिए, ठीक है, कि एज तथा then के बाद सब्जेक्ट pronoun का यूज किया जाता है, ऑब्जेक्ट pronoun का यूज गलत होता है। आइए एग्जाम्पल देखें इसको। इसका एग्जाम्पल क्या कहता है? He is as good as blank. अब ब्लैंक स्पेस के पहले आया एज, और एज के बाद कैसा pronoun? जी बिल्कुल सही, सब्जेक्ट pronoun. आई एक सब्जेक्ट pronoun है, ठीक है, मी एक ऑब्जेक्ट pronoun है, तो मी क्या हो जाएगा? हंड्रेड परसेंट इनकरेक्ट हो जाएगा। तो he is as good as I. Example number two देखिए। एग्जाम्पल नंबर टू कहता है I am taller than blank. Blank space के पहले क्या आया? Then, और then के बाद किस pronoun का यूज किया जाता है? जी सब्जेक्ट pronoun का यूज किया जाता है। तो अब आप बताइए कि एग्जाम्पल नंबर टू में सब्जेक्ट pronoun कौन सा है? जी बिल्कुल सही कहा आपने, सी है। यदि आप हर यूज करते हैं तो ये हंड्रेड परसेंट क्या हो जाएगा? इनकरेक्ट हो जाएगा। फिर से याद कीजिए, एज तथा then के बाद कैसा pronoun यूज किया जाता है? बिल्कुल सही, सब्जेक्ट pronoun यूज किया जाता है। ठीक है, ये रूल भी क्लियर हो गया। तो आइए रूल नंबर थ्री देखते हैं। रूल नंबर थ्री क्या कहता है? जी रूल नंबर थ्री कहता है अच्छे उद्देश्य के लिए सिंगुलर पर्सनल pronoun का क्रम टू थ्री वन होता है। अच्छे उद्देश्य के लिए सिंगुलर पर्सनल pronoun का क्रम टू थ्री वन होता है। अब सवाल उठ रहा होगा आपके मन में कि ये टू थ्री वन क्या है, है ना? तो आइए इस कॉन्सेप्ट को भी मैं क्लियर कर दूं कि टू थ्री वन क्या है, है ना? तो टू का मतलब हमारा हो गया सेकंड पर्सन, थ्री का मतलब हो गया थर्ड पर्सन, और आ, वन का मतलब क्या हो गया? First person. सेकंड पर्सन के हमारे pronoun कौन है? यू है, तो पहले यू आएगा, फिर थर्ड पर्सन मतलब ही, सी, इट या नेम में से कुछ का यूज किया जाएगा, और तब फर्स्ट पर्सन I का यूज किया जाएगा। ठीक है, यदि तीनों ही pronoun सेंटेंस में एक साथ आ जाए और सेंटेंस का उद्देश्य अच्छा हो तो आपको इनका क्रम क्या यूज करना है? अच्छे उद्देश्य के लिए सिंगुलर पर्सनल pronoun का क्रम टू थ्री वन, मतलब सेकंड पर्सन, थर्ड पर्सन और तब फर्स्ट पर्सन को यूज किया जा, जाना है। ठीक है, एग्जाम्पल से समझ लीजिए और भी कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। यहाँ देखिए, blank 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 help the poor. अब आपको बताना है इस सेंटेंस का सबसे पहले सार क्या है। सार कहने का मतलब उसका उद्देश्य अच्छा है या बुरा है। यहाँ देखिए सेंटेंस में है हेल्प द पुअर, तो हेल्प द पुअर, गरीबों की मदद करना। अब बताइए ये गुड पर्पस है या बैड पर्पस है? जी बिल्कुल सही कहा आपने, ये गुड पर्पस है। और गुड पर्पस के लिए personal pronoun, singular personal pronoun का क्रम क्या होता है? टू थ्री वन होता है। <coughs> तो अब बताइए कि इस ऑप्शन में टू थ्री वन का क्रम कौन सा है? टू थ्री वन, तो option A is correct, option B is incorrect. आइए एग्जाम्पल नंबर टू को समझें। एग्जाम्पल नंबर टू क्या है? Blank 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 always use dustbin to throw garbage. अब यहाँ देखिए, गार्बेज को डस्टबिन में फेंकना अच्छा आदत है या बुरा आदत है? जी बिल्कुल सही कहा आपने, ये अच्छा आदत है, गुड पर्पस है। और अच्छे उद्देश्य के लिए सिंगुलर पर्सनल pronoun का क्रम क्या होता है? बिल्कुल सही कहा आपने, वो टू थ्री वन होता है। तो अब बताइए एग्जाम्पल नंबर टू में टू थ्री वन का क्रम कौन सा है? सी थर्ड है, यू सेकंड है और आई फर्स्ट है। तो इसका क्रम तो टू क्या हो गया? इनकरेक्ट हो गया, है ना। अब हमको चाहिए क्या? टू थ्री वन अच्छे उद्देश्य के लिए सिंगुलर पर्सनल pronoun का क्रम। तो हमारा आंसर क्या होगा? बी, बिल्कुल सही। ठीक है, अब आइए रूल नंबर फोर समझते हैं। रूल नंबर फोर क्या कहता है? बुरे उद्देश्य के लिए सिंगुलर पर्सनल pronoun का ऑर्डर वन टू थ्री होता है। बुरे उद्देश्य के लिए, बैड पर्पस के लिए सिंगुलर पर्सनल pronoun का क्रम क्या होता है? वन टू थ्री। जी हाँ, अब ये फिर से समझ लीजिए कि ये वन टू थ्री क्या है। तो वन का मतलब हो गया फर्स्ट पर्सन, टू का मतलब हो गया सेकंड पर्सन और थ्री का मतलब हो गया थर्ड पर्सन। यदि सेंटेंस का उद्देश्य क्या हो, बुरा हो, तो उसका क्रम पहले क्या होगा? आई होगा, फिर यू होगा और तब थर्ड पर्सन के pronoun ही, सी, इट या नेम का यूज किया जाएगा।
आइए इसका भी एग्जाम्पल देखते हैं। ये एग्जाम्पल क्या कह रहा है? Blank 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 commit crime under the nose of the police. अब एक वर्ड से ही आपको समझ में आ गया होगा कि क्राइम, तो क्राइम करना कभी भी अच्छा उद्देश्य नहीं हो सकता है, ये बुरा उद्देश्य है। और किसी भी बुरे उद्देश्य के लिए सिंगुलर पर्सनल pronoun का क्रम क्या होता है? जी हाँ, बिल्कुल सही आपने कहा, वन टू थ्री होता है। अब इस ऑप्शंस में देखिए कि इसमें कौन सा ऐसा ऑप्शंस है जो वन टू थ्री के क्रम को फॉलो कर रहा है। तो ऑप्शन नंबर बी देखिए, ये I first person, you second person और ही थर्ड पर्सन है, तो हमारा आंसर बी हो जाएगा। ए क्यों नहीं होगा? जी बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपका। ए नहीं होगा क्योंकि आपको बताया गया कि बुरे उद्देश्य के लिए सिंगुलर पर्सनल pronoun का क्रम क्या होता है? वन टू थ्री होता है। और यहाँ पर ये कौन सा क्रम दे रखा है, ये आप देखिए, ये, ये सेकंड पर्सन है, यू ही थर्ड पर्सन है और आई फर्स्ट पर्सन है, इसलिए ये इनकरेक्ट है। आई बात समझ में? तो आइए एग्जाम्पल नंबर टू बताइए। जी एग्जाम्पल नंबर टू क्या है? जो देखिए एग्जाम्पल नंबर टू क्या कहता है, blank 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 abuse your our teachers, blank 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 abuse our teachers. अब बताइए, अब यहाँ पर अब्यूज, किसी को गाली देना अच्छा उद्देश्य है क्या? नहीं ना, तो इसलिए इसका भी क्रम क्या होगा? सिंगुलर पर्सनल pronoun का बुरे उद्देश्य के लिए one two three singular personal pronoun, singular personal pronoun का क्रम वन टू थ्री होगा, ठीक है ना। सिंगुलर पर्सनल pronoun का क्रम क्या होगा? वन टू थ्री। तो ये है वन, ये है आई हो गया फर्स्ट पर्सन, यू हो गया सेकंड पर्सन और मयंक एक नाम है तो ये एक थर्ड पर्सन होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए। बी ऑप्शन नहीं हो सकता क्योंकि ये सेकंड है, ये थर्ड है और ये फर्स्ट पर्सन है, इसलिए option number B is incorrect. Rule number four तक किसी को कोई प्रॉब्लम है नहीं ना? तो आगे देखिए rule number five. Rule number five क्या है? ये देखिए रूल नंबर फाइव ये कहता है अच्छे तथा बुरे दोनों उद्देश्य के लिए प्लूरल पर्सनल pronoun का ऑर्डर वन टू थ्री होता है। अब यहाँ पे कोई कंफ्यूजन नहीं है, यदि आप पर्सनल pronoun को पहचानते हैं, ठीक है, और वो प्लूरल है तो उसका क्रम अच्छा, उसका क्रम हमेशा क्या होगा? वन टू थ्री।
One two three, one two three. जी हाँ, आइए जानते हैं कि वन टू थ्री ये क्या है। तो वन का मतलब फर्स्ट पर्सन, टू का मतलब सेकंड पर्सन, थ्री का मतलब थर्ड पर्सन, है ना। अब प्लूरल में क्या होता है? आई का प्लूरल क्या होता है? बी। यू सिंगुलर प्लूरल दोनों में होता है सेकंड पर्सन का, तो यू का यू और ही सी इट नेम सभी का प्लूरल क्या होगा? दे होगा, ठीक है ना। तो ये तो समझ में आ गया। जब ये तीनों ही pronoun सेंटेंस में एक जगह पे आएंगे, चाहे उद्देश्य अच्छा हो या बुरा, तो इसका क्रम क्या होगा? बी यू एंड दे होगा। जी हाँ, बिल्कुल सही कहा आपने, बी यू एंड दे होगा। आइए इसका भी एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं। Example number one, example number one, blank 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 always solve the problems of the poor. गरीबों की समस्याओं का हल करना, ये कैसा पर्पस है? गुड पर्पस है। अब ऑप्शंस देख लीजिए कि सिंगुलर pronoun आ रहा है कि प्लूरल pronoun आ रहा है। यदि सिंगुलर pronoun रहा गुड पर्पस है तो जी हाँ टू थ्री वन, और यदि प्लूरल है तो जी हाँ अच्छे तथा बुरे दोनों उद्देश्यों के लिए आपको क्या यूज करना है? वन टू थ्री। तो आप इस ऑप्शंस में देखिए, ये है प्लूरल ऑप्शन दे रखा है, है ना। तो आपको यहाँ पर देखिए be first person, you second person and they third person. तो अब बताइए आंसर मिल गया आपका? बिल्कुल सही कहा आपने, आंसर ए ही करेक्ट है, है ना, बी इनकरेक्ट है। क्यों? क्योंकि यू सेकंड पर्सन है, बी फर्स्ट पर्सन है और दे थर्ड पर्सन है, और इसका कोई भी क्रम नहीं बनता है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या है। नेक्स्ट एग्जाम्पल हमारा कह रहा है blank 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 plunder banks. देखिए प्लंडर का मतलब होता है लूटना, और बैंक को लूटना गुड पर्पस या बैड पर्पस? बिल्कुल सही कहा आपने, बैड पर्पस। और बैड पर्पस हो या गुड पर्पस, प्लूरल पर्सनल pronoun का क्रम वन टू थ्री, एकदम नोट कर लीजिए इस चीज़ को। देखो तो आइए जानते हैं इस ऑप्शन में वन टू थ्री का कौन सा क्रम है।
We first person, you second person, they third person. तो क्रम मिल गया आपको। तो option A is correct, option B is incorrect because second person you, first person we and third person है दे, और इस तरह, इस तरह का कोई भी क्रम सेंटेंस में नहीं बनता है, तो इसलिए ऑप्शन इनकरेक्ट हो गया। आइए नेक्स्ट रूल देखते हैं। नेक्स्ट रूल हमारा क्या है, देखिए ये कह रहा है इट इज, बात पे फोकस कीजिए, इट इज के बाद हमेशा सब्जेक्ट pronoun का यूज होता है। इट इज के बाद हमेशा सब्जेक्ट pronoun का यूज होता है। कहीं भी सेंटेंस में आ जाए और उसके बाद आपको pronoun यूज करना हो, किसके बाद? इट इज के बाद। तो इट इज के बाद कैसा pronoun यूज करना है? जी बिल्कुल सही कहा आपने, सब्जेक्ट pronoun यूज करना है। ठीक है, तो आइए देखते हैं फिर से एक बार सब्जेक्ट pronoun के लिस्ट कौन से हैं और ऑब्जेक्ट pronoun के लिस्ट कौन से हैं। ठीक है, तो सब्जेक्ट pronoun के लिस्ट हमारे कौन कौन से हैं? Subject pronoun he, she, it, I, we, you, they, ये हमारे सब्जेक्ट pronoun के लिस्ट हैं। और इट इज के बाद इसी pronoun का यूज किया जाएगा। किस pronoun का? सब्जेक्ट pronoun का। यदि आप ऑब्जेक्ट pronoun का यूज करते हैं, मतलब कि हिम को यूज करते हैं, इट इज हिम तो गलत होगा, इट इज हर तो गलत होगा, इट इज अस तो गलत होगा, इट इज देम तो क्या होगा? गलत होगा। समझ रहे हैं बात को? आपको क्या यूज करना है? जी हाँ, it is he, it is she, it is it, it is I, it is we, it is you, it is they. समझ गए? तो इस तरह का ही pronoun आपको इट इज के बाद यूज करना है। एग्जाम्पल देखें, एग्जाम्पल क्या है? It is blank who teach your son. अभी टीच के बाद यहाँ ब्लैंक स्पेस आ रहा है और इसमें आपको pronoun भरना है। तो आपको क्या बताया गया है कि इट इज के बाद हमेशा सब्जेक्ट pronoun यूज करना है। तो आई सब्जेक्ट pronoun है और मी ऑब्जेक्ट pronoun है। समझ में आ रहा है? तो आई करेक्ट होगा। एग्जाम्पल नंबर टू देखिए, it is example number two, it is blank who always teach your daughter. तो इट इज दे या देम? जी हाँ, अभी हमने कहा कि इट इज के बाद सब्जेक्ट pronoun का यूज किया जाता है। दे यहाँ सब्जेक्ट pronoun है तो ये करेक्ट है, देम यदि यूज करते हैं तो ये इनकरेक्ट हो जाता है। आइए नेक्स्ट रूल देखते हैं, rule number seven. Rule number seven क्या कहता है? रूल नंबर सेवन कहता है if plus subject plus verb के बाद हमेशा सब्जेक्ट pronoun का यूज होता है।
अब सेंटेंस में यदि आपको if plus subject plus verb मिल जाए तो इसके बाद का भी pronoun हमेशा क्या होगा? सब्जेक्ट pronoun होगा। और सब्जेक्ट pronoun का लिस्ट आपका क्या होता है? जी हाँ, देखिए फिर से मैं बता दूं, सब्जेक्ट pronoun क्या होता है? He, she, it, I, we, you, they, ये सारे के सारे सब्जेक्ट pronoun हैं। और if plus subject plus verb, if plus subject plus verb के बाद आपको यही pronoun मतलब कि सब्जेक्ट pronoun यूज करना है। समझ रहे हैं? यदि आप ऑब्जेक्ट pronoun यूज करते हैं, जैसे कि आप यूज करते हैं हिम, हर, मी, अस, तो ये सारे के सारे क्या हो जाएंगे? इनकरेक्ट हो जाएंगे। किसके बाद? If plus subject plus verb के बाद। ठीक है, तो एग्जाम्पल देखिए, यदि आप समझ गए हैं तो जवाब दीजिए। If I were blank I would refuse her proposal of marriage. अब यहाँ इफ आ गया, आई सब्जेक्ट हो गया, वर आ गया, तो इसके बाद वापस आपको कोई pronoun यूज करना है, तो वो pronoun कौन सा होगा? जी बिल्कुल सही, सब्जेक्ट pronoun. और सब्जेक्ट pronoun हमारा क्या है? हिम या ही, तो आपका आंसर होगा ही। ठीक है, इसी तरीके से एग्जाम्पल नंबर टू देखिए। एग्जाम्पल नंबर टू कहता है if she were blank she would reply all your questions. तो अब बताइए, if she वर के बाद ब्लैंक आया है तो इस ब्लैंक स्पेस में क्या आएगा? सब्जेक्ट pronoun या ऑब्जेक्ट pronoun? बिल्कुल सही कहा आपने, आएगा सब्जेक्ट pronoun और आई एक सब्जेक्ट pronoun है। यदि आप मी यूज करते तो आपका आंसर गलत हो जाता। आइए नेक्स्ट रूल, और ये लास्ट रूल पर्सनल pronoun का है। ठीक है, तो इस रूल को समझाने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले तथा बेल बटन पे क्लिक कर ले, ताकि हमारे वीडियो का लेटेस्ट नोटिफिकेशंस आपको मिलता रहे। ठीक है, और इसी के साथ हमारे वीडियो को भी लाइक कर दे। ठीक है, और शेयर ज़रूर करें, क्योंकि लॉकडाउन का माहौल है और लॉकडाउन के माहौल में वैसे स्टूडेंट्स को ज़रूर आप हेल्प करें जो पढ़ना चाह रहे हैं। ठीक है, तो आइए जानते हैं रूल नंबर एट क्या कहता है। रूल नंबर एट कहता है टू प्लस वी वन के पहले तथा बाद हमेशा ऑब्जेक्ट pronoun का यूज किया जाता है। टू प्लस वी वन के पहले तथा बाद हमेशा ऑब्जेक्ट pronoun का यूज किया जाता है।
यदि आप टू प्लस वी वन के पहले तथा टू प्लस वी वन के बाद सब्जेक्ट pronoun यूज करेंगे तो हंड्रेड परसेंट इनकरेक्ट हो जाएगा। मीन्स में देख ले इसको भी, मीन्स में ये क्या कह रहा है, देखिए टू प्लस वी वन के पहले तथा टू प्लस वी वन के बाद दोनों तरफ आपको क्या यूज करना है, ऑब्जेक्ट pronoun यूज करना है। ऑब्जेक्ट pronoun हमारा क्या होता है, him, her, it, me, us, you, them होता है। तो इस टू प्लस वी वन के पहले तथा टू प्लस वी वन के बाद हमेशा और हमेशा कैसा pronoun यूज करना है, बिल्कुल सही ऑब्जेक्ट pronoun यूज करना है। ठीक है, तो इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझ लीजिए। एग्जाम्पल देखिए क्या कहता है, be requested blank to come here. अब यहाँ देखिए ब्लैंक स्पेस के बाद दे रखा है टू प्लस वी वन, और अभी हमने बताया कि टू प्लस वी वन के पहले, टू प्लस वी वन के पहले किस pronoun का यूज करना है। जी हाँ, बिल्कुल सही कहा आपने, ऑब्जेक्ट pronoun का यूज करना है। और ऑब्जेक्ट pronoun हमारा कौन है, दे या देम? बिल्कुल सही, देम। यदि आप दे यूज करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट हो जाएगा। एग्जाम्पल नंबर टू देखिए, I hope to meet blank soon. अब यहाँ देखिए एग्जाम्पल नंबर टू में to plus V one, to meet क्या है, टू प्लस वी वन। और अभी हमने कहा कि टू प्लस वी वन के बाद भी कैसा ऑब्जेक्ट, किस pronoun का यूज किया जाता है। जी बिल्कुल सही कहा आपने, ऑब्जेक्ट pronoun. और इसमें क्वेश्चन नंबर टू के ऑप्शन में ऑब्जेक्ट pronoun कौन सा है, ही या हिम? बिल्कुल सही, हिम है। तो हिम आपका आंसर है। यदि आपने आंसर ही दिया होता तो ये हंड्रेड परसेंट क्या हो जाता, इनकरेक्ट हो जाता। आइए एग्जाम्पल नंबर थ्री देखते हैं। एग्जाम्पल नंबर थ्री कहता है they guessed blank to be blank. अब इसमें टू प्लस वी वन कौन है, टू प्लस वी वन है टू बी। अब इस टू बी के पहले वाला और टू बी के बाद वाला दोनों तरफ का pronoun कैसा होना चाहिए, मतलब ये टू प्लस वी वन है ना, तो टू प्लस वी वन के पहले तथा बाद कैसा pronoun यूज किया जाता है, बिल्कुल सही, टू प्लस वी वन तथा to plus V, to plus V के बाद हमेशा ऑब्जेक्ट pronoun का यूज किया जाता है। तो इन दोनों ही ऑप्शंस में देखिए कि दोनों के दोनों कौन से ऑब्जेक्ट pronoun हैं। जी हाँ, ए ऑप्शन में ये दे रखा हिम तथा मी दोनों ही ऑब्जेक्ट pronoun हैं, तो हम लोग इसको क्या बोलेंगे, they guessed him to be me. यदि आपने कहा होता they guessed to he to be he, और आई, तो ये क्या हो जाता? हंड्रेड परसेंट इनकरेक्ट हो जाता। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो इसी के साथ हम आज का क्लास, आज की क्लास से विदा लेते हैं। फिर अगले क्लास में आपसे ज़रूर मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।